हलो फ्रेंट्स वल्कम बैक टू एंचिल गार्डन इस वीडियो में आपको दिखा रही हूं मॉर्लिंग गुलोरी जो बहुत ही ब्यूटिफूल फ्लावर खिले हुए है मेरे गार्डन में और सुबह का साड़े छे बज रहे हैं और बरसात में बहुत सारे फ्लावर साते हैं हैं और इन्हें आप ग्रो क करेंगे तो ग्रो करने के लिए तो अभी नहीं काोंगी क्योंकि ये हैं सिर्फ अभी जितने दिन गर्मी चल रहे हैं तभी तक रहेंगे फिर उसके बाद सर दीव में इये प्लाडन और स现在D gates् of slain क逅 इस ब्लांट को ग्रो गिया था फर्फरी तो देखे मेरे गार्डन में अभी तक बने हुए हैं और बहुत सारे फ्लावर्स देते रहते हैं ये बहुत ही खुबसूरत ये वाइन प्लांट है तो इन्हें आप बालकनी में भी लगा सकते हैं कहीं भी वाल पे चढ़ा सकते हैं जो बहुत ही खुबसूरत इनमें फ्लाव जादा केर भी नहीं करनी परती है नहीं कोई केर नहीं करती हूं यह तो एक पर्मानिन प्लांट के बगल में लगाया था और अब देखे कितने अच्छे से चड़ गया है जो प्लांट है मेरे बहुत सारे उनी में यह अच्छे से ग्रो कर रहे हैं और यह प्लांट एणनुवल्लांट होते हैं कुछ दिन तक पूरी गर्मी रहेंगे अपके गार्डन में शर्दियों में यह प्लांट सुख जाते हैं पिर रहते नहीं नहीं है तो इन में सेट बंते रहते हैं उनको कलेक्ट करके आप रखते जाए पीर अपहर SHPoded मिल जाते हैं biology जाते हैं और जब भी अगर पॉट में लगाते हैं तो वेल श्वल और लगा एक हिस्सां में लेगा देड़ी हिसे में खाथ और अधी हिसे में रिवर सेंड जिनहें रेच कहते हैं और खाथ में आप ओर्मी कंपोस्त प्रावडंग कंपोस्त तो इनकी सभी को मिला लीजेगा भूरी एक अच्छी से मिट्टी तयार करके इनको लगा सकते इनके सीर्स को लगा सकते हैं या फिर लागाते हैं तो इस तरह से मिट्टी तयार करके आप लगाईए अच्छे से आपके प्लान्ट गुरो करेंगे और बालक्रीमी लगाईए या फिर किसी वॉल पर चढ़ा दीजिए बहुत अच्छे से ये फ्लावरिंग करेंगे खुब सारे फ्लावर्स आते हैं और इनमें कल करते हैं तो अभी मेरे हां बहुत बारिश हो रही के लगादार बारिश हो ही रही है तो मैं कोई भी अबी फेटि लैजर अथने प्लांस को नहीं कर रही हूं तो हूब करते हैं वीडियो पसंद आया हो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा फिर मिलते हूं